मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त आपका भाई sujit kumar अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों jssc pariksha में फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग झारखंड पुलिस दरोगा के अगले सेट को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। इस सेट में हम लोग झारखंड समाज से संबंधित 30 प्रश्न देखेंगे, सामान्य ज्ञान से संबंधित 30 प्रश्न देखेंगे और सामान्य विज्ञान, रिजनिंग तथा गणित से संबंधित 20-20 प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए हम लोग झारखंड पुलिस दरोगा जो कि 2017 में इसका प्रतियोगिता परीक्षा लिया गया था उसका हम लोग 31वां सेट को आरंभ करते हैं। तो दोस्तों इसका पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस राज्य ने 1632 में स्वतंत्र रूप से व्यापार करने के लिए अंग्रेजी को गोल्डन फॉर्मन प्रदान किया था? ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो गोलकुंडा हो जाएगा। ठीक है, गोलकुंडा जो हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम लोग दूसरा प्रश्न को देखेंगे। ठीक है, तो चलिए दूसरा नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि 17 मई 1782 को सलबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए, इनमें से कौन से युद्ध निम्नलिखित में से जुड़ा हुआ है? ठीक है, तो बताना है कि इनमें से कौन सा युद्ध उसके साथ जुड़ा गया है। इसका ऑप्शन ए है कि पहला एंग्लो मराठा युद्ध, ऑप्शन बी है कि एंग्लो मराठा युद्ध दूसरा, और तीसरा है कि दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध, और चौथा है कि पहला एंग्लो मैसूर युद्ध। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो इसका हो जाएगा पहला एंग्लो मराठा युद्ध। ठीक है, और जल्द ही इस, इस यूट्यूब चैनल पर आधुनिक भारत का संपूर्ण वीडियो आने वाला है। तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस भारतीय शिक्षा के मैग्ना कार्टा के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन ए था यहाँ से कि सैडलर कमीशन या इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट 1904, और तीसरा था कि रेलवे आयोग <coughs> या ऑप्शन डी है वुड्स डिस्पैच। <coughs> सॉरी दोस्तों, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? वुड्स डिस्पैच। ठीक है, चलिए आगे है 4 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन से एक प्रभावशाली मंत्री और मराठा साम्राज्य के राज्यपाल थे जो पेशवा प्रशासन के दौरान मराठा मचीविल्ली के नाम से भी जाने जाते थे? ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि नाना फडणवीस। ठीक है, नाना फडणवीस उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। 5 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वायसराय ने प्रसिद्ध भारतीय सिक्का और पेपर मुद्रा अधिनियम 18 एंड 1990 पास किया? ठीक है, ऑप्शन ए है लॉर्ड मिंटो, ऑप्शन बी है लॉर्ड हार्डिंग, ऑप्शन सी है लॉर्ड कर्जन और डी है लॉर्ड डफ-, डफरिन। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? लॉर्ड कर्जन। ठीक है, लॉर्ड कर्जन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा।
चलिए सिक्स नंबर का क्वेश्चन है कि लॉर्ड रिपन ने तीन फरवरी अठारह को हंटर कमीशन खाली स्थान के लिए नियुक्त किया गया। ठीक है, तो इसका ऑप्शन है कि आतंकवादी का मुकाबला करने और राष्ट्रीय विरोधी गतिविधियों का मुकाबला करना। ऑप्शन इसका टू है, या भी बोल सकते हैं कि भारत में शैक्षिक सुधार के लिए। ऑप्शन सी है कि उच्च न्यायपालिका में भारतीय न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए, और डी है कि इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए लॉर्ड रिपन को जब नियुक्त किया गया था हंटर कमीशन के द्वारा, तो भारत में उनको शैक्षिक सुधार यानी कि शिक्षा में सुधार के लिए उन्हें नियुक्त किया गया था। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि भारत में शैक्षिक सुधार के लिए उन्हें नियुक्त किया गया था। चलिए आगे है सेवन नंबर का क्वेश्चन कि भारत में एकमात्र वायसराय कौन थे जिसकी कार्यकाल में हत्या कर दी गई थी। ठीक है, मतलब उनका ही हत्या कर दिया गया था उनके ही कार्यकाल में। ठीक है, तो ऑप्शन कुछ इस प्रकार हैं। ऑप्शन एक है कि लॉर्ड मायो, दूसरा है लॉर्ड ऑकलैंड, तीसरा है लॉर्ड कर लॉरेंस और चौथा है लॉर्ड नॉर्थब्रुक। ठीक है, तो देखिए लॉर्ड मायो एक ऐसा वायसराय थे, उनकी ही मृत्यु उनके ही कार्यकाल में किया गया था। ठीक है, तो लॉर्ड मायो हो जाएगा। चलिए आगे है एट नंबर का क्वेश्चन कि निम्न में से किस वायसराय ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट और 1878 के शस्त्र अधिनियम को पारित किया है। ठीक है, ऑप्शन ए है लॉर्ड मायो, बी है लॉर्ड ऑकलैंड, सी है लॉर्ड लॉरेंस और डी है लॉर्ड लिटन। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा लॉर्ड लिटन। और एक बार आपको बताना चाहता हूं कि जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होता है वो आने वाले किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। इसलिए आप झारखंड पुलिस दरोगा 2017 के जो एग्जाम लिया गया था उसका हर एक सेट आप देखना ना भूलें। ठीक है, उसमें करीब करीब आपको 33 सेट दिए जाएंगे, तो इसमें कम से कम 40% ऐसा क्वेश्चन होगा जो झारखंड यानी कि jssc में आगे आने वाले question same to same match करेंगे। ठीक है, और एक बार और बताना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में कर जरूर जाएंगे, क्योंकि वहां पे झारखंड सामान्य ज्ञान का संबंधित फुल वीडियो होगा, नागपुरी वीडियो का फुल होगा, हिंदी व्याकरण का फुल लेक्चर होगा और गणित से संबंधित लेक्चर भी डाला जाता है और हिस्ट्री का संपूर्ण संपूर्ण का वीडियो होगा और एक वीडियो झारखंड का संपूर्ण लेक्चर होगा, जिसमें कि एक ही वीडियो में टोटल झारखंड के सामान्य ज्ञान को कवर कर लिया गया है। ठीक है, चलिए हम लोग आगे नाइन नंबर के क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नौवां नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि केंद्र सरकार ने हाल ही में जियो पारसी प्रचार चरण टू योजना शुरू की, जो निम्नलिखित में से एक राज्य है। ठीक है, तो उस राज्य का नाम बताना है। तो ऑप्शन एक कुछ इस प्रकार था उत्तर प्रदेश, दूसरा था महाराष्ट्र, तीसरा पंजाब और चौथा था गुजरात। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि महाराष्ट्र। ठीक है, एम एच।
आगे है टेन नंबर का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे insurance regulating and development authority of India, ठीक है, I R D A के बोर्ड के अंशकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो ये जो है उस समय का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। मेनली उस समय का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन आने वाले jssc एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बाकी सारे के सारे इसमें जो झारखंड का सामान्य ज्ञान है या इसमें सामान्य ज्ञान का 30 प्रश्न होगा या सामान्य विज्ञान का 20 प्रश्न है, मैथ संबंधित 20 प्रश्न होगा, रीजनिंग है 20, तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो उस समय इसका जो बनाया गया था सदस्य वो बनाए गए थे रवि मित्तल। चलिए आगे है 11 नंबर का क्वेश्चन कि 2017 एशियाई स्कूल शतरंज चैंपियनशिप में किस भारतीय खिलाड़ी ने अंडर सेवन रैपिड चैंपियनशिप में कांस्य जीता था? ठीक है, तो वो जीता था आदित्य पाटिल। ठीक है, आदित्य पाटिल कांस्य पदक जीता था। चलिए 12 नंबर का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि निम्नलिखित भारतीय राज्य में से कौन सा भूटान के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? आपको बताना है कि भूटान के साथ आखिर किस राज्य का जो बाउंड्री है सबसे अधिक साझा किया जाता है। तो ऑप्शन ए है इसमें असम, बी है सिक्किम, सी है अरुणाचल प्रदेश और डी है पश्चिम बंगाल। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? असम। ठीक है, असम जो स्टेट है वो सिक्किम के साथ ज़्यादा क्या करता है, भूटान के साथ सीमा बनाता है। ठीक है, चलिए आगे है 13 नंबर का क्वेश्चन कि 60 देशों के बीच 2017 डिजिटल इन्वोल्यूशन, ठीक है, इंडेक्स, ठीक है, डीईआई में भारत की रैंक क्या है? तो 2017 में वो था तिरपनवें नंबर का कंट्री था भारत उस समय। चलिए आगे है 14 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए अपनी गद्दी अपना रोजगार योजना शुरू की है? ऑप्शन ए है यूपी, ऑप्शन बी है पंजाब और सी है सिक्किम और डी है गुजरात। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? पंजाब। ठीक है, पंजाब ऐसा स्टेट है जहां पे अपनी गद्दी अपना रोजगार योजना का आरंभ किया गया था। चलिए आगे है 15 नंबर का क्वेश्चन कि 2017 formula one Hungarian grand prix tournament किसने जीता? ठीक है, तो इसे जो जीते थे वो जीता था सेबास्टियन वेटल। ठीक है, चलिए आगे है कि 16 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित आईटीआईटी संस्था, ठीक है, आईआईटी संस्था में से किसने एक कम लागत वाले गंदगी डिटेक्टर का आविष्कार किया है। जब किसी जगह सफाई की आवश्यकता होती है तो अधिकारियों को चेतावनी देते हैं। ठीक है, तो उस संस्था का नाम है कि आईआईटी खड़गपुर। ठीक है, आईआईटी खड़गपुर में एक ऐसा मशीन को डेवलप किया गया था कि जहाँ पे वहाँ पे यदि उस नगर पालिका में यदि गंदगी ज़्यादा हो जाता है तो उसके द्वारा वहाँ के जो अधिकारी थे उनको क्या चेतावनी दी जाती थी। चलिए आगे है सेवेंटीन नंबर का क्वेश्चन। दो हज़ार चौबीस ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में की मेजबानी करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शहर है? ठीक है, तो उस शहर का नाम है पेरिस। ठीक है, और ये जो क्वेश्चन है आने वाले क्वेश्चन के लिए, प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि कुछ दिन पहले 2021 में ओलंपिक आयोजित किया गया था। ठीक है, तो इसमें 24 में कहाँ आयोजित करना है? तो पेरिस में करना है, आप याद रखिएगा पेरिस। चलिए आगे है 18 नंबर का क्वेश्चन की सैम शेपर्ड पुलित्जर विजेता था जो नाटककार कौन से देश के था? ठीक है, तो वो जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका का था। ठीक है, चलिए आगे है 19 नंबर का क्वेश्चन कि पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन हैं? ठीक है, तो 2017 में उस समय थे शाहिद खाकान अब्बासी। ठीक है, ये उस समय का प्रधानमंत्री था और इस समय पाकिस्तान का इमरान खान प्रधानमंत्री है। चलिए आगे है ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन कि गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में ये स्थित है, आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, बी है उत्तराखंड, सी है असम और डी है बिहार। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? उत्तराखंड, यूके। ठीक है, उत्तराखंड में गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान है। आगे है ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन कि मितव्ययी इंजीनियरिंग को निम्न में से एक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, तो उस प्रक्रिया का जो नाम है वो है एक अच्छी और इसके उत्पादन की जटिलता और लागत को कम करना। ठीक है, यदि आप उत्पादन ज़्यादा होगा और लागत कम लगेगा तो उसमें किसान को क्या होगा, ज़्यादा फायदा होगा। ठीक है, आगे है ट्वेंटी टू नंबर का क्वेश्चन कि स्तंभेश्वर महादेव, ठीक है, मंदिर निम्न राज्य में से कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश, बी है उड़ीसा, सी है असम और डी है गुजरात। तो ये जो है गुजरात स्टेट में अवस्थित है। ठीक है, तो गुजरात इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए आगे है ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन कि भीमबेटका रॉक आश्रय, ठीक है, पौराणिक काल का पुरातात्विक स्थल है। ठीक है, यदि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में है, यह जो है कहाँ है आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, बी है उड़ीसा, सी है असम और डी है गुजरात। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या, मध्य प्रदेश। ठीक है, एमपी, भीमबेटका जो है एमपी में है।
चलिए आगे है 24 नंबर का क्वेश्चन कि अगस्त 2017 में भारत की पहली निजी क्षेत्र की मिसाइल उप सिस्टम विनिर्माण सुविधा किस शहर में स्थापित की गई थी? ऑप्शन ए है आगरा, बी है लखनऊ, सी हैदराबाद और डी है रांची। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद। ठीक है, हैदराबाद में उप सिस्टम विनार विनिर्माण सुविधा उपलब्ध कराया गया था। 25 नंबर का क्वेश्चन है, किस भारत सॉरी किस देश ने विश्व टेक देशों के विदेशी मंत्रियों की पंद्रहवीं बैठक में मेजबानी की थी? तो उस देश का नाम है नेपाल। ठीक है, नेपाल जो है वो इस योजना का जो है मेजबानी किया था। आगे है 26 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से आ, किस एक समिति ने हाल ही में भारत में मध्यस्थता तंत्र के संस्थागतकरण पर रिपोर्ट जमा की? तो उस समिति का नाम है बी एन श्रीकृष्ण समिति। आगे है 27 नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन कजाकिस्तान गणराज्य के लिए भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो प्रभात कुमार को नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। चलिए आगे है इसमें कि 28 नंबर का क्वेश्चन कि माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस एक को अपने एआई आधिकारिक खनन मंच का उपयोग करने के लिए बच्चों को आंख की समस्या के लिए उपयोग करने के लिए करार दिया है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तेलंगाना। ठीक है, तेलंगाना राज्य ने इस योजना को करार किया है। 29 नंबर का क्वेश्चन है कि चिममिनी वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है, किस भारतीय राज्य में स्थित है? केरल, असम, तेलंगाना, पंजाब। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कहाँ? केरल। ठीक है, ये जो है केरल में स्थापित है। चलिए आगे है थर्टी नंबर का क्वेश्चन कि अंकुर मित्तल निम्नलिखित खेलों में से किससे संबंधित है? तो ये जो है शूटिंग से संबंधित है। आगे का जो प्रश्न होगा दोस्तों वो सामान्य विज्ञान से संबंधित 20 प्रश्न होगा। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि आहार नाली का वह भाग जो यकृत से पित्त रस लेता है और पित्ताशय में जमा कर देता है वह है। ठीक है, तो आपको बताना है कि वह क्या है। तो वो जो होता है वो है आपका छोटी आंत। ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन, आप याद रखिएगा छोटी आंत। चलिए आगे है कि दूसरा प्रश्न, रतौंधी तब होती है जब, ठीक है, तो रतौंधी कब होती है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन था कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी होती है, <coughs> जब आयरन की कमी होती है, जब विटामिन की कमी होती है, जब विटामिन ए की कमी होती है। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, जब विटामिन ए की कमी होती है तब क्या होती है, रतौंधी होती है, ठीक है, आरंभ हो जाती है। चलिए आगे है तीसरा नंबर का प्रश्न कि इनमें से कौन विषमवाहक नहीं है, ठीक है, आपको बताना है कि इंसुलेटर कौन नहीं है, ठीक है। तो देखिए लकड़ी, रबड़ क्या है, इंसुलेटर है, लकड़ी क्या है, इंसुलेटर है, बेकलाइट क्या है, इंसुलेटर है, लेकिन इसमें जो ग्रेफाइट है वो ग्रेफाइट क्या है, तो ग्रेफाइट सुचालक होता है, ठीक है। तो ग्रेफाइट का हो जाएगा यहाँ से कि ये इंसुलेटर है। चलिए आगे है, इंसुलेटर नहीं है। आगे है दोस्तों फोर नंबर का कि इनमें से कौन एक पेट्रोलियम उत्पाद नहीं है, ठीक है। ऑप्शन ए है मिट्टी का तेल, ऑप्शन बी पॉलिस्टर, सी है रेयॉन और डी है पैराफिन वैक्स। तो रेयॉन जो होगा वो क्या है, एक पेट्रोलियम उत्पाद नहीं हो जाएगा। चलिए आगे है फाइव नंबर का, इनमें से असंगत की पहचान करना है। ऑप्शन इसमें पहला था कि कार्बन डाइऑक्साइड, बी था मीथेन, सी था सल्फर डाइऑक्साइड और डी था ओजोन, ठीक है। तो देखिए इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, क्योंकि इसमें देखिए यहाँ से ओजोन और मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये एक दूसरे से संबंधित है, यानी कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगा या मीथेन की मात्रा बढ़ेगा तब ओजोन में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। तो ये जो तीनों है कहीं ना कहीं एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड जो है यहाँ इसमें नहीं होगा। आगे है फाइव नंबर का क्वेश्चन, सिक्स नंबर का है कि इनमें से कौन से पौधा अधिकतर तने काटने से बढ़ते हैं। तो ऑप्शन ए है पालक, ऑप्शन सॉरी पालक, करी पत्ता और गाजर। ऑप्शन बी है गुलाब, गन्ना, आलू और सी है धनिया, बैगन, तुलसी और डी है पेटू, पेटूनिया, फ्लेक्स और सलगन। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि गुलाब, गन्ना और आलू, ठीक है। चलिए आगे है सेवन नंबर का कि एक एसआई प्रणाली बताना है, ठीक है। तो पीई की इकाई बताना है कि क्या हो जाएगा, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी का आपका इकाई बताना है, तो पोटेंशियल एनर्जी का हो जाएगा जूल, ठीक है, यानी कि जे हो जाएगा, ठीक है, जूल यानी कि जे। आगे है एट नंबर का क्वेश्चन कि दो असमान मास समान के इकाई दर्शाते हैं तो अधिक भार वाले मास में यह है। तो ऑप्शन ए है ग्रेटर गतिमान, ऑप्शन बी है कम गतिमान, ऑप्शन सी है क्रम द्रव्यमान पर समान गति और ऑप्शन डी है अधिक गति। तो इसका जो होगा वो होगा ग्रेटर गतिमान, ठीक है। चलिए उसमें मोमेंटम क्या होगा, ज़्यादा होगा।
आगे है नाइन नंबर का क्वेश्चन कि एक मोटर की, सॉरी, मोटर कार की गति छः गुना अधिक होती है तो गतिज ऊर्जा इतनी हो जाएगी, तो छः बार बढ़ जाएगी या छत्तीस बार या बारह बार या चौबीस बार, ठीक है। तो ये जो है वो छत्तीस बार बढ़ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें जो होता है काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है एक by two M V square, यानी भी का पावर क्या हो जाएगा, छः से छत्तीस हो जाएगा। चलिए आगे है यहाँ से टेन नंबर का कि एक ट्रक और एक कार समतल सड़क पर ऐसी जा रही है, उसके साथ जुड़ा कोई वही है, ठीक है, के ई वही है। इन दोनों में बारी बारी से ब्रेक लगाए जा रहे हैं, तो इसके रुकने से पहले कौन अधिक दूरी तय करेगी, ठीक है। दोनों में काइनेटिक एनर्जी क्या है, समान है। तो देखिए इसमें जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा कि दोनों एक ही दूरी तक जाएंगे, क्योंकि इसमें काइनेटिक एनर्जी सेम लग रहा है और दोनों में अगर सेम ब्रेक लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक ही जगह पर जाके रुक जाएगा। चलिए आगे है, <coughs> यानी कि हम इसे ऐसे समझ सकते हैं दोस्तों कि मान लीजिए कि एक कार है, ठीक है, तो कार में चार चक्का है, तो जब हम लोग ब्रेक लेते हैं पीछे वाले, तो पीछे वाले दोनों ब्रेक में क्या होता है, एक साथ दोनों चक्का रुकता है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि एक चक्का चलते रहता है एक रुक जाता है। तो वही सिस्टम था, वही क्वेश्चन था, तो हो जाएगा कि दोनों एक ही दूरी तक जा करके और रुक जाएंगे। आगे इलेवन नंबर का क्वेश्चन कि कहा जाता है कि जब कोई वस्तु बल की दिशा के साथ खाली स्थान के कोण पर चलती है तब कोई काम नहीं किया जाता है, ठीक है। तो जब 90 डिग्री एंगल पर जाता है तब माना जाता है कि कोई काम नहीं किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे है इसमें ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन कि एक आवृत्ति के दो स्फीयर एक ही धातु के बने हैं, परंतु एक खोखला है और दूसरा क्या है, ठोस है। उन्हें एक समान तापमान में गर्म किया जाता है, तो आपको बताना है कि क्या होगा, ठीक है। तो देखिए दोनों क्षेत्र लगभग क्या हो जाएगा, बराबर मात्रा में बढ़ेंगे। आगे है थर्टी नंबर का क्वेश्चन कि पानी वातावरणीय प्रभाव में वाष्प बनता है, तापमान को बदले बिना इसी पानी को आंशिक शून्य स्थान में रखा जाता है तो वाष्पीकरण की दर क्या होगा आपको बताना है। तो वाष्पीकरण का दर इस केस में बढ़ जाएगा, ठीक है, इंक्रीज हो जाएगा। आगे है फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन कि एक पारे के थर्मामीटर को बिजली की आग के सामने बल्ब के पीछे, ठीक है, कॉनकेव रिफ्लेक्टर सहित रखा जाता है। इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन थर्मामीटर पर सबसे छोटी रीडिंग देगा आपको बताना है। तो काला प्रवर्तक और चमकदार बल्ब जो है ये सबसे छोटा रीडिंग देगा, ठीक है।
आगे है फिफ्टीन नंबर का कि चिकित्सीय समस्याओं की जांच के लिए प्रयोग किया जाने वाला अल्ट्रासाउंड उपकरण किस फ्रिक्वेंसी पर कार्य करता है? ठीक है, तो वो जो होता है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर वाले फ्रिक्वेंसी पर काम करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि जो अल्ट्रासाउंड का मशीन होता है वो बीस हज़ार फ्रिक्वेंसी से ऊपर वाले एनर्जी हर्ट्ज पर काम करता है, वेव पर। आगे है सिक्सटीन नंबर का कि पौधों में जड़, जड़ों में जड़ बल, ठीक है, जड़ बाल के बारे में बताना है। तो देखिए, मृदा से जल को अधिक सोखने के लिए सतह क्षेत्र को बढ़ाने में मदद करता है। पानी की खोज में मृदा की गहरे जाना जाता है वो। और सी है कि आहार जमा करना, और डी है मृदा कणों को मजबूत करना और मृदा में पौधों को दृढ़ता से खड़े रहने में मदद करना। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो ऑप्शन ए और डी। चलिए आगे है कि किसी भी समय काल में लगने वाला समय की अवस्था में आई कमी खाली स्थान देता है तो वो शक्ति कहलाता है। आगे है एटीन नंबर का कि बर्फ का जीरो डिग्री से एक टुकड़ा जीरो डिग्री से सेल्सियस के तापमान वाले बर्तन में डाला जाता है तो क्या होगा? तो कुछ भी बर्फ नहीं पिघलेगा। क्यों नहीं पिघलेगा? क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस में था ही और उसे उठा करके जीरो डिग्री सेल्सियस वाले बर्तन में भी रख दे रहे हैं तो बर्फ नहीं पिघलेगा। क्यों? क्योंकि उस बर्तन से उसे हीट नहीं मिलेगा तो नहीं पिघलेगा, लेकिन उस बर्तन से अगर उसे हीट मिलेगा तो पिघल जाएगा। यह है नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन कि एक जी, ठीक है, क्या है ये? तो ये जो है ग्रेविटेशनल फोर्स है। द्रव्यमान पर कार्य करने वाली शक्ति पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण के कारण जो है उसमें एक जी डी डब्ल्यू टी कही जाती है। तो एक जो होगा उसको नाम मान बताना है तो हो जाएगा नौ सौ अस्सी डाइन। चलिए आगे है ट्वेंटी नंबर का कि एक ट्रक एक सौ तीन किलोग्राम लौह के साथ लोड किया जाता है। दूसरा जो सामान ट्रक है 103 किलोग्राम कपास के साथ भरी हुई है। यदि दोनों ट्रकों में को उसी गति से उसी तरह के सड़क पर जाना है तो इसके उल्टे होने की संभावना क्या है? तो कपास के ट्रक क्या हो जाएगा, आ, उलट जाने की संभावना क्या होगा, उसमें ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे है जो झारखंड सामान्य ज्ञान संबंधित तीस प्रश्न होगा। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य के पहले आधिकारिक मुख्य न्यायाधीश थे, तो जो है विनोद कुमार गुप्ता थे। ठीक है, आधिकारिक मुख्य न्यायाधीश की बात करेंगे तो। दूसरा नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि झारखंड में गांवों की संख्या कितनी है?
तो देखिए गांवों की संख्या झारखंड में है बत्तीस हजार छः सौ बीस, ठीक है, बत्तीस हजार छः सौ बीस झारखंड में गांवों की जनसंख्या है। चलिए आगे है 2016 में झारखंड के सर्वश्रेष्ठ विधायक का पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? तो स्टीफन मरांडी प्राप्त किए थे, ठीक है। चलिए आगे है फोर नंबर का कि किस वर्ष लातेहार जिला को पलामू से अलग किया गया? तो 2001 में लातेहार जिला को पलामू से अलग किया गया था, तो 2001 आप याद रखिएगा। चलिए आगे है पांचवा नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से, ठीक है, किस वर्ष में बेतला राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित किया गया था? तो 1986 में बेतला को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अनुसूचित किया गया था। चलिए आगे है सिक्स नंबर का कि झारखंड से किस महिला तीरंदाज को 2012 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो दीपिका कुमारी उनका नाम है, आप याद रखिएगा। और दीपिका कुमारी हाल ही में ओलंपिक में भी खेलने गए थे। चलिए आगे है सेवन नंबर का क्वेश्चन, पालकोट वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिला में स्थित है? तो ये जो है गुमला जिला में स्थित है पालकोट वन्यजीव अभ्यारण्य। आगे है एट नंबर का क्वेश्चन कि स्वतंत्रता से पहले, ठीक है, पूर्वी सिंहभूम जिले का संपूर्ण क्षेत्र पुराना खाली स्थान जिले के भाग था, तो मानभूम के भाग का था। चलिए आगे है तिलका मांझी ग्रामीण पंप योजना वर्ष खाली स्थान में शुरू की गई थी, तो जो है 2016 में शुरू किया गया था। टेन नंबर का क्वेश्चन है कि झारखंड विधानमंडल के संबंध में दिनेश उरांव हैं, तो दिनेश उरांव उस समय का विधानसभा के अध्यक्ष थे, ठीक है, आप याद रखिएगा दिनेश उरांव उस समय का अध्यक्ष थे। चलिए आगे है इलेवन नंबर का कि दामोदर नदी खाली स्थान से होकर नहीं गुजरती है, तो पश्चिम सिंहभूम से होकर नहीं गुजरती है, बाकी धनबाद, गिरिडीह और हजारीबाग तीनों जिले में जाती है, ठीक है, इसमें आप लातेहार भी ऐड कर सकते हैं। आगे है बारह नंबर का कि हजारीबाग जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो हजारीबाग जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल की बात करेंगे तो फोर थ्री जीरो टू वर्ग किलोमीटर है। चलिए आगे है थर्टी नंबर का क्वेश्चन कि कोडरमा जिले के परिधि के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है?
तो जो है खड़गडीहा जिला बिहार के बराबर है, ये गलत है। आगे है फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा जिला पलामू जिले के दक्षिणी सीमा का निर्माण करता है? तो लातेहार जो है पलामू जिले के दक्षिण में है, ठीक है। और देखिए बता दे रहे हैं दक्षिण में क्या है, तो दक्षिण में यहाँ पास लातेहार है और उत्तर में बिहार का औरंगाबाद है और पूर्व में चतरा है और पश्चिम में गढ़वा जिला है। चलिए आगे है फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन कि रांची जिले में निम्न में से कौन सा प्रमुख जनजाति पाई जाती है? तो आपको बताना है कि कौन सा प्रमुख जनजाति पाई जाती है। तो रांची जिला में उरांव जनजाति प्रमुख है, ठीक है, तो आप याद रखिएगा उरांव। चलिए आगे है सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी खदान देश में हेमेटाइट लौह अयस्क की सबसे बड़ी खदान है? तो चिड़िया का खदान जो है वो हेमेटाइट वाला लौह अयस्क के खदान में सबसे क्या है, बड़ा है, तो याद रखिएगा चिड़िया। सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन है कि विकल्प में जो दिया गया है वो उसमें क्या है कि कौन कौन गलत है आपको बताना है। तो ये जो है कि फेरुआ घाघ उत्तर कोयल ये गलत है। बाकी देखिए जो हुंडू जलप्रपात है वो स्वर्ण रेखा पर है, दसम जलप्रपात रांची कांची नदी पर है और सदनी गुमला शंख नदी पर है। चलिए आगे है एटीन नंबर का कि झारखंड राज्य को कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र में विभाजित किया गया है? तो झारखंड राज्य को सात कृषि जो विभाजित क्षेत्रों में कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, तो सात आप याद रखिएगा। आगे है नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन कि प्रसिद्ध फिल्मकार, ठीक है, और कथाकार जीशान कादरी का जन्म खाली स्थान में हुआ था, ठीक है, तो आपको बताना है कि कहाँ हुआ था। तो देखिए वो जो है वासेपुर में उनका जन्म हुआ था, तो दोस्तों आप याद रखिएगा कि वासेपुर। चलिए आगे है ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन कि धनबाद जिले का गठन किया गया था, ठीक है। तो दोस्तों धनबाद जिला का अगर हम लोग गठन के बारे में बात करेंगे तो, तो उसका जो गठन है दोस्तों वो उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था, ठीक है। चलिए आगे है, और देखिए यहाँ से याद रखिएगा जीडी, ठीक है, आ, ये जो है गिरिडीह जो है वो जो है बहत्तर में किया गया था और धनबाद जो है छप्पन में किया गया था। आगे है ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन कि भारतीय खनि विद्यापीठ वर्ष खाली स्थान में आयोजित किया गया था, जो अस्तित्व में आया था तो 1926 में अस्तित्व में आया था। आगे 22 नंबर का क्वेश्चन कि अठारह में कोल्हान की ब्रिटिश विजय के बाद सिंहभूम का गठन हुआ और खाली स्थान को मुख्यालय बनाया गया था। तो ये जो है दोस्तों वो चाईबासा को मुख्यालय बनाया गया था। चलिए आगे है 23 नंबर का क्वेश्चन कि झारखंड में आयोजित मछुआ महोत्सव में सामान्यतः नृत्य प्रदर्शित किया जाता है। तो ये जो है दोस्तों भादुया नृत्य प्रदर्शित किया जाता है। आगे है 24 नंबर का क्वेश्चन कि मुकुंद नायक किस नृत्य शैली के लिए लोकप्रिय हैं? तो ये जो है मर्दानी झूमर के लिए लोकप्रिय हैं दोस्तों। आगे है कि 25 नंबर का क्वेश्चन कि नटुआ नाच में प्रयुक्त पगड़ी को पंचपरगना क्षेत्र में सामान्यतः खाली स्थान कहा जाता है, तो कालगा कहा जाता है। चलिए आगे है ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन कि झारखंड आधारित लेखक डॉक्टर द्वारिका प्रसाद मुख्यतः खाली स्थान में लेखन कार्य करते हैं। ठीक है, तो ये जो है हिंदी का लेखन का कार्य करते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि बुरु पर्व सामान्यतः खाली स्थान महीना में मनाया जाता है, तो ये जो है दिसंबर माह में मनाया जाता है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि झारखंड राज्य में वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए लिंग बजट के लिए आवंटित राशि क्या है? तो ये जो है सात हजार छः सौ पचासी करोड़ है। चलिए आगे है ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए झारखंड राज्य के बजट में निम्नांकित में से कौन से शहर में एम्स की स्थापना की मंजूरी दी गई है? तो ये जो है देवघर शहर में एम्स की स्थापना की मंजूरी दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे है थर्टी नंबर का क्वेश्चन कि N R D W P का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म, तो national rural drinking water programme. आगे जो है बीस प्रश्न रीजनिंग से संबंधित होगा, तो उसका पहला प्रश्न है कि ग्यारह से पचास तक कितनी संख्या है जो कि सात से बराबर विभाज्य और परंतु तीन से विभाज्य नहीं है? तो ये तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा फोर। आगे है दूसरा नंबर का क्वेश्चन कि एक लड़के की ओर इशारा करते हुए बीना ने कहा वह मेरी पोती का बेटा है, उस लड़के का बीना से क्या रिश्ता है? तो बीना से उस लड़के का भाई का रिश्ता है। आगे है कि कैपेबिलिटी शब्द में अक्षरों का क्रम बदल बदले बिना और प्रत्येक शब्द का केवल एक बार प्रयोग करके कितने पृथक शब्द बनाए गए हैं। ठीक है, तो दो पृथक शब्द को क्या हम लोग बना जा सकता है। फोर नंबर क्वेश्चन दोस्तों कि यदि परसों शनिवार था तो परसों कौन सा दिन होगा। तो देखिए यहाँ से बताना है कि परसों शनिवार था, ठीक है, तो परसों वाला जो दिन होगा वो कौन सा दिन होगा। ठीक है, ऐसे आपको कमेंट बॉक्स में आपको आंसर करना है कि परसों कौन सा दिन होगा। चलिए आगे है कि राम को याद है कि, ठीक है, उसके भाई का जन्म पंद्रह के बाद लेकिन अठारह फरवरी के पहले पड़ता है, जबकि उसकी बहन अमिता को याद है कि उसकी भाई का जन्म सोलह के बाद लेकिन उन्नीस से पहले पड़ता है। तो फरवरी में किस दिन राम के भाई का जन्म हुआ था? तो दोस्तों देखिए यहाँ पास पंद्रह का जिक्र किया है, सोलह का जिक्र किया है, अठारह का जिक्र किया है, उन्नीस का जिक्र किया है, लेकिन यहाँ पास सत्रह का जिक्र नहीं है, इसलिए उसका आंसर जो हो जाएगा वो सत्रह तारीख हो जाएगा। आगे है सिक्स नंबर के क्वेश्चन की सुनीता ने कक्षा में ऊपर से ग्यारहवां और नीचे से सत्ताईसवां स्थान प्राप्त किया। ठीक है, तो यहाँ से बताना है कि कक्षा में कुल कितने छात्र थे। ठीक है, तो देखिए सत्ताईसवां कहाँ से, तो सत्ताईसवां ऊपर से और ग्यारहवां कहाँ से, तो ग्यारहवां जो है नीचे से इक्कीसवां सत्ताईसवां, तो टोटल की बात करेंगे तो अड़तीस हो जाएगा, लेकिन उसका जो एक है एक स्थान छूट जाएगा क्योंकि उसमें एक स्थान उसका है। ठीक है, वो दो बार गिना जा रहा है। तो अड़तीस में से यदि आप क्या करेंगे कि अड़तीस में से यदि एक माइनस करेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि अड़तीस माइनस एक बराबर हो जाएगा सैंतीस। ठीक है, तो सैंतीस इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। आगे है यदि चौवन छः सौ अड़तीस संख्या अंकों में प्रत्येक विषम अंकों में एक की कमी होती है और प्रत्येक सम अंकों में एक बढ़ जाता है तो नई संख्या क्या होगा। तो यहाँ से बताना है कि आखिर नई संख्या जो है वो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पास क्या हो जा रहा है कि पाँच में क्या हो रहा है, एक कम, विषम है तो एक कम हो जा रहा है यानी कि चार हो जाएगा, और चार में क्या हो जाएगा एक बेसी यानी कि पाँच हो जाएगा। उसी प्रकार तीन में क्या हो जाएगा तो तीन से एक कम हो जाएगा दो हो जाएगा, और आठ में क्या हो जाएगा एक ज़्यादा होगा तो नौ हो जाएगा। पाँच चार नौ दो ग्यारह यहाँ से हो जाएगा और नौ बीस, यानी कि बीस यहाँ पास ऑप्शन नहीं गया है यानी कि नॉन ऑफ these हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। एट नंबर का क्वेश्चन है कि एक दिन में कितनी बार घड़ी की सुइयां दोनों सुइयां मिलती है। तो देखिए एक दिन में घड़ी की दो सुइयां जो है बाईस बार मिलती है।
चलिए आगे है कि गायों और मुर्गियों के एक समूह में पैरों की संख्या सिर की संख्या से चौदह अधिक है। ठीक है, तो गायों की संख्या क्या होगा आपको बताना है। तो गायों की संख्या क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। ठीक है, यानी कि सात चौका अट्ठाईस उनका पैर हो जाएगा, और देखिए यहाँ पास सात हो जाएगा और चौदह क्या है, सिर की संख्या से चौदह अधिक है, तो यहाँ पास सात आंसर हो जाएगा। आगे है टेन नंबर का कि एक विद्यार्थी के जितने जवाब सही मिले उससे दुगने गलत मिले। यदि उसने कुल मिलाकर अड़तालीस प्रश्न किए हो तो इसमें से सही उत्तर कितने थे? तो सही प्रश्न क्या थे, सोलह थे। चलिए आगे है आ, कि एक चरवाहे के पास सत्रह भेड़ थी, उसमें से नौ को छोड़कर सब मर गए, उसके पास कितनी भेड़ें बच गई आपको बताना है। तो आगे कितना था, सत्रह भेड़ थी, नौ भेड़ क्या हो गए, उसमें से नौ भेड़ मर गए। ठीक है, तो चरवाहे के पास अब कितने भेड़ बचेंगे आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए हमारे पास आ, उसमें से नौ को छोड़ देना है। ठीक है, तो नौ को छोड़ दीजिएगा तो सत्रह भेड़ से कितनी भेड़ बच जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से उसका आंसर क्या हो जाएगा कि टोटल सत्रह थी, नौ को छोड़ दीजिए और बाकी क्या हो गए, मर गए। ठीक है, तो कितने आ, उसमें से नौ को छोड़कर सब मर गए ना। तो देखिए उसके पास सत्रह थी, नौ को छोड़ दीजिए बाकी सब मर गए, तो उसके पास कितनी संख्या बची, तो देखिए नौ को छोड़ देना है तो नौ एक संख्या बचेगा, तो उसका आंसर हो जाएगा नौ। चलिए आगे है कि आ, मैं अपने घर से निकलकर दो किलोमीटर सीधा गया, ठीक है,
और फिर आ, अपने दाईं ओर मुड़ा और एक किलोमीटर चला। मैं फिर से अपने दाईं ओर मुड़ा और एक किलोमीटर चला। यदि अपने घर से उत्तर पश्चिम दिशा में हूँ तो शुरुआत में किस दिशा में गया था आपको बताना है। ठीक है, तो शुरुआत में जो है वो पश्चिम दिशा में गया था। ठीक है, जैसे कि देखिए क्या है कि मान लीजिए कि यहाँ इसका घर था, तो ये अपने घर से निकल करके दो किलोमीटर चला, ठीक है, सीधा गया। फिर क्या हुआ कि अपने वो क्या मुड़ा, दाईं मुड़ा, तो दाहिने मुड़ करके एक किलोमीटर चला। ठीक है, दाईं ओर मुड़ा एक किलोमीटर चला, फिर से अपनी दाईं ओर मुड़ा और फिर से क्या हुआ, दाईं ओर मुड़ गया और एक किलोमीटर चला। यदि अपने घर से उत्तर पश्चिम में, यानी देखिए ये जो है मान लीजिए कि ये यहाँ था शुरू में, ठीक है, तो दोस्तों शुरुआत में जब वो कहाँ था, शुरुआत में वो जो है इस इस, इस बिंदु पर था। ठीक है, तो दोस्तों जब इस बिंदु पर था वो, तो क्या हुआ कि वहाँ से वो चल दिया। ठीक है, तो उसके बाद जो है उसका स्थिति कहाँ हो जाएगा अब, तो उसका जो स्थिति हो जाएगा वो पश्चिम में शुरू में गया था। चलिए आगे है थर्टी नंबर का क्वेश्चन कि एक दिन सूर्योदय के बाद रीता और कविता ब्रॉड स्क्वायर पर एक दूसरे के सामने मुंह किए बातें कर रही थी। यदि कविता की परछाई रीता की बिल्कुल दाईं ओर थी तो कविता का मुंह किस दिशा में, तो आपको बताना है। तो उसका दिशा जो है उत्तर में हो जाएगा। चलिए आगे जो है इसमें क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ से उसको क्या करना है कि इनमें से दिए गए चिन्हों को पुट करना है। उसके बाद कौन सा सोल्व करने के बाद सेम मैच हो रहा है आपको टिक आउट कर देना है। तो यहाँ से जो हो जाएगा ten plus five minus five divided by five multiply by five equal to ten, यहाँ से सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आगे है फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन कि किन गणितीय संक्रियाओं को दी गई समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखने पर समीकरण सही हो जाता है। तो ये जो है समीकरण को आपको सही करना है तो इसको रख लीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन फोर इसमें सही हो जाएगा। उसी प्रकार सिक्सटीन का जो है फिगर से संबंधित आपको टिक आउट कर देना है। सेवनटीन नंबर उसी प्रकार और एटीन खाली स्थान को भरना है। नाइनटीन उसी प्रकार है कि पाँच घंटियाँ एक साथ बजती है और क्रमशः छः पाँच, ठीक है, और क्या है सात दस और बारह सेकेंड के अंतराल पर बजती है। शुरुआती ध्वनि को छोड़कर एक घंटे में वह एक साथ कितनी बार बजेगी आपको बताना है, तो आठ बार बजेगी। चलिए आगे है कि वरुण का जन्म उसके पिता की शादी के दो साल बाद हुआ। उसकी माता उसके पिता से पाँच साल छोटी है, लेकिन वरुण से बीस साल बड़ी है। ठीक है, वरुण की उम्र दस साल है तो शादी के समय पिता की उम्र क्या होगा आपको बताना है, तो तेईस वर्ष। आगे जो है गणित संबंधित बीस प्रश्न होगा। उसका पहला क्वेश्चन है कि शिवांगी ने घड़ी आठ सौ रुपया में खरीदी और पंद्रह परसेंट लाभ अर्जित करके सालू को बेच दी। पाँच परसेंट लाभ के लिए सालू ने उसे नंदिनी को बेच दिया। नंदिनी ने उसका दो वर्ष उपयोग किया और पच्चीस परसेंट हानि पर प्रीति को बेच दिया। तो नंदिनी के घड़ी प्रीति को कितने में बेचा आपको बताना है, तो सात सौ चौबीस दशमलव पाँच रुपये में बेचा। दूसरा क्वेश्चन है कि 150 मीटर एक सौ तीस, ठीक है, मल्टीप्लाई एक सौ तीस मीटर एक आयताकार हॉल की टाइल्स बिछाने के लिए न्यूनतम कितना वर्ग वर्गाकार टाइल्स की आवश्यकता होगी, तो एक सौ पंचानवे टाइल्स की आवश्यकता होगी। तीसरा क्वेश्चन है कि उन संख्याओं का मान ज्ञात करना है जिनके बीच का अंतराल 35 और परस्पर मान का अनुपात दो बटा सात हो जाएगा आपको बताना है। तो जो हो जाएगा चौदह और उनचास हो जाएगा। फोर नंबर का क्वेश्चन है कि यदि साधारण ब्याज की वार्षिक दर दस परसेंट से बढ़कर बारह परसेंट हो जाती है तो एक आदमी का वार्षिक आय एक हज़ार रुपया बढ़ जाती है। तो देखिए यहाँ पास क्या है कि उसका मूलधन रुपये में बताना है कि क्या हो जाएगा। चलिए आगे है यहाँ से यदि पच्चीस परसेंट, ठीक है, of x minus y equal to fifteen percent of x plus y, तो यहाँ से बताना है कि वाई एक्स का कितना प्रतिशत है। ठीक है, तो पच्चीस परसेंट हो जाएगा। सिक्स नंबर का क्वेश्चन यहाँ से दिया गया है, तो इसे आप लोग क्या करना है, मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना है, यहाँ से इसका मान बताना है, तो ये जो है इसका मान आ जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि ऋतु एक कार्य को दस दिनों में पूरा कर सकती है, मेघा ऋतु से पच्चीस परसेंट लाभ ज़्यादा क्षमता से कार्य कर सकती है, तो मेघा को उसी कार्य को करने के लिए कितने दिनों का समय लेना पड़ेगा। ठीक है, तो जो हो जाएगा एट दिनों का समय लेना पड़ जाएगा, एट डेज हो जाएगा आंसर। एट नंबर क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार है कि एक नाव एक निश्चित दूरी ऊर्ध्वा प्रवाह में डेढ़ घंटे में और समान दूरी अनुप्रवाह में एक घंटे में तय करती है। यदि धारा की चाल तीन किलोमीटर घंटा है तो शांत जल में नाव की गति बताना है, तो पंद्रह हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन उसी प्रकार है। और टेन नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं कि यदि किसी समबाहुभुज का एक अंतःकोण की किसी समषष्ठ के अंतःकोण से छः बटा पाँच गुना है, दो समबाहुभुज की भुजाओं की संख्या क्या होगा, तो जाएगा दस हो जाएगा। चलिए आगे है इलेवन नंबर का क्वेश्चन कि यदि दो समरूप त्रिभुजों की दो संगत भुजाओं में अनुपात सोलह अनुपात नौ है तो उसके क्षेत्रफल की अनुपात क्या होगा, तो दो सौ छप्पन अनुपात इक्यासी हो जाएगा। चलिए आगे है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की यदि दो समांतर रेखाओं एक तिर्यक छेदी रेखा द्वारा प्रतिच्छेद होती है तब अंतः कोण विभाजित निम्नलिखित में से किया जाता है, तो आयत। थर्टीन नंबर क्वेश्चन उसी प्रकार साइन को संबंधित है, फोर्टीन भी है उसी प्रकार, फिफ्टीन सिक्सटीन भी देख लीजिएगा। यहाँ से बताना है कि एक समभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जिसका एक विकर्ण अठारह सेंटीमीटर और दूसरा विकर्ण क्या है बीस सेंटीमीटर का है, तो ये जो है एक सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन है कि किसी सामग्री का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य के अस्सी परसेंट के बराबर है, तो विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना प्रतिशत बताना है यहाँ से, तो एक सौ पच्चीस परसेंट है। आगे है एटीन नंबर क्वेश्चन कि जिन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात पाँच है एवं उनके वर्गों के फल अठारह सौ बासठ है, तो सबसे छोटा संख्या क्या होगा यहाँ से, तो पैंतीस हो जाएगा। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि एक मशीन का मूल्य प्रति वर्ष दस परसेंट की दर से अवमूलन होता है, यानी कि घट जाता है। यदि वर्तमान मूल्य पैंसठ हजार छः सौ दस रुपया है तो चार वर्ष में मशीन का मूल्य क्या होगा, तो मशीन का मूल्य जो होगा यहाँ से एक लाख हो जाएगा। चलिए आगे है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कि अड़सठ दशमलव दो तीन सात स्क्वायर माइनस इकतीस दशमलव सात छः तीन स्क्वायर का मान क्या होगा, तो छत्तीस सौ सैंतालीस दशमलव चार हो जाएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ, आप हमारे चैनल में एक बार प्लेलिस्ट में जरूर जाएं, क्योंकि वहाँ पर jssc से किसी भी एग्जाम से संबंधित सभी टॉपिक, टॉपिक का वीडियो जो है उपलब्ध करा दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।